हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का teaching goals के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद करती हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो HSSC के जो चेयरमैन थे भोपाल सिंह खत्री, उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया था और तब से जो सीट थी वो खाली थी, तो अब इसे भर दिया गया है। अनुराग रस्तोगी होंगे हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन। ये 1990 के आईएएस अधिकारी है, मैं आपको बता दूँ, और ये फ़िलहाल में हरियाणा के अंदर कार्यरत है। इनके पास पहले से काम है, पहले से एक जो है अपना काम संभाले हुए हैं। इसके साथ साथ HSSC का जो चेयरमैन पद ये जो है एडिशनल तौर पर इसका काम करेंगे। और अभी ये उम्मीद की जा सकती है कि जो आपकी भर्ती प्रक्रिया आपकी चली हुई है, जी जो बिल्कुल ही रुकी हुई है, उसमें थोड़ी बहुत तो कम से कम जो गति वो पकड़ेगा और जो रिज़ल्ट है वो हमें देखने को शायद आने वाले समय में जल्दी देखने को मिल जाए। क्योंकि एक आईएएस अधिकारी है तो ये तो बिल्कुल नहीं कह सकते हैं कि अनपढ़ है। आईएएस अधिकारी हैं और एक प्रतिष्ठित पद होता है आईएएस का, तो पढ़े लिखे हैं और सारी चीज़ें समझते हैं और उम्मीद यही करते हैं कि जितने भी कैंडिडेट हैं उनका जो दुख दर्द है रिजल्ट आने का वो ये समझ पाएंगे और अच्छे से काम को और ज़्यादा गति देने की कोशिश करेंगे, चाहे सीटी हो चाहे टीजीटी हो, कोई भी भर्ती हो, सभी इसी से जुड़ी हो, हुई होती है। और आप सभी ने देख लिया है, कल आपको ये न्यूज़ भी मिल गई होगी कि सोशो इकोनॉमिक के जो फाइव मार्क्स का जो केस था, जिसकी हियरिंग वगैरह सब हो चुकी थी, जो फाइनल फैसला रिजर्व करके रखा था जज साहब के द्वारा, वो आपका कल आना था नौ तारीख को। लेकिन एक बड़ी विडंबना आप ये कह सकते हो कि बिल्कुल ही एक तरीके से नेगलेक्ट करने वाली सारी चीज़ें हैं कि आखिर ये क्या करना चाह रहे हैं, किसी किसी को नहीं समझ में आ रहा है। कल जो फैसला आना था कि या तो आप पाँच नंबर देंगे या आप पाँच नंबर नहीं देंगे, उसको फिर से सब खारिज करके और कह रहे हैं कि सुनवाई हम फिर से रीओपन करेंगे। यानी कि अभी तक जो भी आपकी तारीख लगी थी, जितने भी आपके केसेस लगे थे, जो भी हियरिंग हुई थी, वो सब वेस्ट हो गई है। वहाँ पर कैंडिडेट का जाना, वकीलों का जाना, दलीलें होना, वो सारी चीज़ें यहाँ पर एक तरीके से वेस्ट हो चुकी है। अब ये सारी चीज़ें फिर से होगी और तेईस अप्रैल आपकी डेट यहाँ पर रखी गई है सोशो इकोनॉमिक की। और सीधे तौर पर ये जो पाँच नंबर वाला केस है, ये आपका सीईटी से भी जुड़ा हुआ है, टीजीटी से भी जुड़ा हुआ है। हर भर्ती जो भी हरियाणा में होती है उसमें आपको ये जो नंबर है वो एक्स्ट्रा देते हैं, किसी भर्ती में अलग देते हैं, किसी भर्ती में अलग देते हैं। तो इसके बिना तो पता नहीं रिजल्ट अब आ पाएगा कि नहीं आ पाएगा। बाकी अब अनुराग रस्तोगी अनुराग रस्तोगी जी आए हैं तो उम्मीद यही की जा सकती है, हम यही पॉजिटिव की ही उम्मीद रखते हैं कि कुछ ना कुछ गति तो अब ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आईएएस अधिकारी हैं। और बस यही है, उम्मीद ही कर सकते हैं आप कि कुछ ना कुछ तो हमें रिजल्ट के बारे में देखने को मिलेगा, सीईटी के सभी ग्रुप्स का रिजल्ट रिलीज़ हो, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिले। इस वीडियो में इतना ही है, यही जानकारी मुझे आपको देनी थी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching me.